हेलो दोस्तों, ज्योति किचन फ़ूड में आप सभी का स्वागत है। देखिए, आज हम इसका चाट बना के दिखाएँगे आपको। देखिए, हमने इसको सोयाबीन के जो दाना होता है उसको हमने ले लिया था एक कटोरी और हमने पानी में भिगो दिया था रात भर के लिए और इसको अच्छे से धो करके साफ़ करके और देखिए उबलने के लिए हम इसको कुकर में डाल दिए हैं। थोड़ा हमने पानी डाल दिया है एक गिलास के करीब और देखिए थोड़ा सा हम नमक डाले हैं और इसको उबालेंगे हम। चार से पाँच सीटी उबालेंगे मीडियम आंच पे ताकि अच्छे से ही पक जाए। और देखिए ये हमारा उबल गया है अच्छे से। अब इसके हम इसमें से पानी पूरा निकाल लेंगे। और देखिए हमने पानी निकाल के ले लिया है एक बड़ा बर्तन में। और देखिए ये हमारे पास जो हमने इसमें डालना है सारे मसाले उसको हमने लिया है। और ये देखिए एक हमने टमाटर बारीक काट लिया है। देखिए सबसे पहले हम नमक को डाल देते हैं इसमें स्वाद के अनुसार। ये लाल मिर्च पाउडर है, इसको भी हम डाले हैं बिल्कुल थोड़ा सा आधा चम्मच। आइए हमारा जीरा पाउडर है, जीरा को भून के हम पीस लिए हैं। और एक काला नमक है, इसको भी हम डाल देंगे। और ये चाट मसाला है, इसको भी हम आधा चम्मच लिए हैं, छोटी चम्मच से आधा चम्मच हम इसको भी डाल दिए हैं। और ये देखिए एक बड़ा प्याज काट लिए हैं बारीक बारीक टुकड़ों में, उसको भी हम डाल देते हैं इसी में। और ये देखिए हरी मिर्च हमने दो काटी हुई थी बारीक बारीक, उसको भी हमने डाल दिया। और ये टमाटर को भी हम डाल देते हैं इसमें। और देखिए आधा नींबू हम इसमें डालेंगे। ये चटपटा हम बनाएंगे, बिल्कुल अच्छे से चटपटा हो जाएगा ये, क्योंकि हमने थोड़ा चाट मसाला भी डाला है, नींबू भी डाला है। और ये धनिया पत्ता है, इसको भी हम डाल देते हैं इसमें। और खाने में बहुत ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी दोनों होता है ये। आप कभी बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और आप सुबह के नाश्ते में आप खा सकती हैं एक कटोरी, बहुत फ़ायदेमंद होता है ये। देखिए हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। देखिए हमने कटोरी में निकाल दिया है ये।